तमिलनाडु में धान की नई फसल की आवक शुरू होने से रेडहिल्स थोक बाजार में चावल का भाव नरम पड़ गया है। इसमें कम से कम चार रुपये प्रति किलो तक की गिरावट आ चुकी है। Federation of Tamil Nadu rice mill owners तथा पैडी राइस डीलर्स एसोसिएशन का कहना है कि सुपर फाइन चावल का भाव उछलकर पहले सोलह सौ बीस रुपये प्रति बोरी पर पहुंच गया था, जो अब घटकर साढ़े चौदह सौ रुपये प्रति बोरी रह गया है। फेडरेशन के मुताबिक थोक भाव में आई इस गिरावट का असर खुदरा बाजार पर भी पड़ने की संभावना है, जिससे वहां चावल का दाम नरम पड़ सकता है। चावल के दाम में जून 2023 से ही तेजी मजबूती का सिलसिला बना हुआ था, क्योंकि विदेशों में इस चावल की भारी मांग निकल रही थी, जबकि इसके उत्पादन में गिरावट आ गई थी। इसके अलावा तमिलनाडु में बिजली का चार्ज बढ़ाकर निश्चित किया गया था और पैकिंग युक्त चावल की थैली पर जीएसटी भी लागू था, लेकिन 15 जनवरी के बाद धान की सप्लाई बढ़ने लगी और चावल के दाम में नरमी का रुख बनने लगा। तमिलनाडु के तंजावुर संभाग में उत्पादित होने वाले मोटे चावल सीआर एक हज़ार नौ तथा अम्बाई सोलह का दाम भी घट गया है। सी आर एक हज़ार नौ का मूल्य एक हज़ार पचास से ग्यारह सौ दस रुपये प्रति बोरी से गिरकर साढ़े नौ सौ से एक हज़ार रुपये पर आ गया है। वहीं इडली चावल के दाम में चार रुपये प्रति किलो की गिरावट आ गई है, क्योंकि एक तो थोक विक्रेताओं को अपने स्टॉक की जानकारी देने के लिए कहा गया है और दूसरे सफ़ेद गैर बासमती चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लग गया है। वैसे खुदरा बाजार में चावल की कीमतों में गिरावट आने में कुछ समय लग सकता है। Bureau report, market times TV.